राधे राधे फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ गेहूँ का आटा और गुड़ का ठेकुआ। तो ठेकुआ बनाने के लिए मैंने दो केजी के लगभग गेहूँ का आटा लिए हैं और एक केजी के लगभग गुड़ लिए हैं। तो मैंने इस प्रकार का गुड़ लिया है। एक केजी में मैंने एक ही बचा लिया है। बाद बाकी सारे गुड़ को गर्म पानी में डाल दिए थे तोड़कर तो ये अच्छे से मेल्ट हो गया है। तो और मैंने लिया है सूखी नारियल को महीन महीन काट कर जिसे गरीबी बोलते हैं, और थोड़ा सा मूंगफली दाना को कूट कर लिए हैं। सौंफ, हरी इलायची को भी कूट लिए हैं, किशमिश और एक चम्मच से कम काली मिर्च। हम लोग काली मिर्च जिसे गोल मिर्च भी बोलते हैं, ठेकुआ में डालते हैं। और लिए हैं 200 ग्राम के लगभग शुद्ध घी। तो गुड़ वाले ठेकुआ में शुद्ध घी का ही मोयन डालने से ठेकुआ अच्छा बनता है। तो ऐसे आप रिफाइंड ऑयल भी डालकर बना सकते हैं, वो भी अच्छा ही बनता है। तो मैंने घी और आटा को अच्छे से मिला लेंगे। तो घी और आटा को हम अच्छे से हाथों से मिला लिए मसल मसल कर। अब कटा हुआ सूखा नारियल, बादाम, सौंफ, कुटी हुई इलायची, सारा कुछ हम डालकर इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लिए हैं। अब गुड़ को भी डालकर मिला लेंगे। तो गुड़ हमारा अच्छे से मेल्ट हो गया है। मैंने ये सूखा वाला गुड़ लिया है, आप रवा गुड़ का भी बना सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा होता है। तो गुड़ को हम अच्छे से आटा के साथ पहले चम्मच से मिला लेंगे, फिर हाथों से मिलाएंगे अच्छे से। गुड़ और आटा को अच्छे से मिलाना होता है, तो इसमें पाँच से सात मिनट टाइम लग जाता है मिलाने में। तो हाथों से मसल मसल कर हम अच्छे से मिलाएंगे जब तक कि आटा का कलर चेंज ना हो जाए। आटा हल्का सा गुड़ के कलर के जैसा ही रेड रेड हो जाएगा। तो मैंने अच्छे से मिला लिया है। अभी ठेकुआ बनाने लायक हो गया है, तब हम ठेकुआ बनाना स्टार्ट करते हैं। तो आधा आटा को हम एक साइड इस तरह से दबा देंगे और थोड़ा-थोड़ा सानते जाएंगे और बनाते जाएंगे। एक साथ में सभी आटा को हम नहीं सानेंगे। तो हम थोड़ा सा आटा में थोड़ा सा पानी डालेंगे। आटा को सानना नहीं है, बस हल्का हल्का पानी डालकर जस्ट मिला लेना है। इस तरह से पानी डालकर सारे आटा को एक जगह बस मिला लेना है।
इस तरह से लंबा या गोल हम हाथों से दबाकर पेड़ा बना लेंगे। आपको जिस आकार में बनाना है, आप लंबा ठेकुआ भी बना सकते हैं, गोल भी बना सकते हैं। इधर मैंने चूल्हे पर एक कढ़ाई को चढ़ा दिया है, कढ़ाई गर्म हो गया है, उसमें हम रिफाइन ऑयल डालेंगे। आप चाहे तो शुद्ध घी में बना सकते हैं, हमारे पास अभी उतना शुद्ध घी नहीं था। तो इस तरह से लंबा लंबा लोई बनाकर हम एक बराबर इसे सांचे के ऊपर ठोक लेंगे। सांचे के ऊपर हल्का सा हम ऑयल लगाएंगे। बीच में हम ना मोटा करेंगे ना किनारे को पतला करेंगे। हम एक बराबर चारों साइड में ठोक कर तैयार करेंगे, तभी हमारा अच्छे से सीखेगा ठेकुआ। इसी तरह से हम सारे ठेकुओं को ठोक ठोक कर तैयार कर लेंगे और मीडियम गरम तेल में हम इसे फ्राई करेंगे। तेज़ आंच में नहीं बनाना है ठेकुआ को। तो मैंने एक बार डाल दिया था, उसे मैं गोल्डन ब्राउन कर कर धीमी आंच पर फ्राई कर कर इसे हम निकाल लिए हैं। गुड़ का ठेकुआ है, ये हल्का ब्राउन ही होता है। चीनी का ठेकुआ थोड़ा सा वाइट वाइट दिखता है। तो हम इसी तरह से सारे ठेकुआ को बना लेंगे धीमी आंच के ऊपर। आंच तेज़ नहीं करना है। ठेकुआ बनाने में बहुत टाइम लग जाता है क्योंकि हमें धीमी आंच पे सेकना होता है। दो के जी है तो मैं अकेले बना ले रही हूँ। इससे चार पाँच के जी रहने से दो तीन जन मिलकर बनाने से अच्छा होता है। बस पहले आंच को मीडियम रखेंगे, फिर धीमी आंच पर इसे सेकेंगे। तो मैंने सारे ठेकुओं को बना लिया है। थोड़ा सा रहने से अकेले हो जाता है, एक दो के जी तक आप अकेले बना सकते हैं। इसे ज़्यादा रहने से दो तीन जन मिलकर बनाने से आराम से बन जाता है। तब इसे ठंडा कर लेंगे। तो हमारा सारा ठेकुआ बन गया है। उसको आधा घंटा तक ठंडा हो गया है, तब हम इसे एक डब्बा में रख देंगे। ये बहुत भारी होता है। तो देखिए हमारा डब्बा भरा भी नहीं दो के जी आटा में, तो बनकर तैयार हो गया। Thank you friends.